हेलो हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? गुड इवनिंग। आज के इवनिंग में लेके आई हूँ आपके लिए धमाकेदार रेसिपी। आज हम matar paneer बनाएँगे कुछ अलग तरीके से। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा। आज हम न्यू ईयर मना रहे हैं, फर्स्ट डे है, जनवरी का मंथ है। तो चलिए पैन रखा मैंने और इसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल डाल के इसमें मैं ऐड करूँगी अदरक के पिंच, पतले पतले काट लिए हैं मैंने, और एक हरी मिर्च, थोड़ा सा ऑनियन, प्याज डालेंगे काट के, बड़े बड़े काट सकते हैं अब एक प्याज के चार पांच टुकड़े बना सकते हैं, क्योंकि इस मसाले को हम फ्राई करके पीसने वाले हैं। तो आप कितने भी बड़े आकार में काट सकते हैं, चलेगा। ठीक है, अब ये थोड़ा सा पक चुके हैं तो इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर डाल रखे हैं मैंने छः सात। अब हम इसको अच्छे से पकने देंगे। जब तक ये पक रहा है तब तक हम पनीर वनीर धो लेते हैं अच्छे से। पक चुका है, देखिए अच्छे से। अब हम इसको निकाल लेंगे। हल्का फुल्का जो ऑयल होगा उसको निकाल लेंगे। तो सारा मसाला हम निकाल के एक प्लेट में रख देंगे, इसको ठंडा होने देंगे। तो गाइस इसी पैन में हम पनीर को रोस्ट कर लेंगे। इसमें मैंने ऑयल ऐड नहीं किया है। अगर आपको डीप फ्राई करना है तो ऑयल ऐड कीजिएगा, नहीं तो ज़्यादा ऑयली हो जाता है। तो रोस्ट कर लेंगे और जब तक पनीर रोस्ट हो रहा है तब तक हम इस मसाले का पेस्ट बना लेंगे जार में डाल के। इसमें मैंने चार पांच काजू भी डाल दिए हैं। इसको पीस लेंगे अच्छे से। देखिए एक तरफ से हमारा पनीर रोस्ट हो चुका है, ब्राउन कलर आ चुका है। तो इसको अब पलट देंगे हम, करछी की सहायता से उलट पुलट कर देंगे ताकि दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाए। तो पनीर हमारा अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको निकाल के एक प्लेट में रख देंगे। सारा पनीर हम निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल भी ऑयल नहीं है हमारे पनीर में और अच्छे से रोस्ट भी हो चुका है। और इसी पैन में अब हम मटर ऐड कर देंगे। मटर को भी हल्का रोस्ट कर लेंगे। ऑयल नहीं डाला है मैंने, देखिए बिल्कुल भी ऑयल नहीं है। तो मटर मैंने अच्छे से वॉश कर ली थी, सफल मटर है। अब इसको हम रोस्ट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, मटर भी हमारी अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। इसको भी हम निकाल के प्लेट में रख देंगे। अब हमने नमक ऐड किया है, लाल मिर्च ऐड किया है, हल्दी पाउडर डाला है और गरम मसाला। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी कटोरी में हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। देखिए हमारा पेस्ट रेडी है। सारे मसाले ऐड करके पेस्ट रेडी कर दिया। आप चाहे तो पनीर मसाला भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला। अब इस पैन में थोड़ा सा ऑयल ऐड कर सकते हैं आप, मैंने नहीं किया है, मुझे ज़्यादा ऑयली नहीं बनाना है। तो जीरे का तड़का मारते हुए मैंने सारा मसाला इसमें ऐड कर दिया है और मसाले को अच्छे से पका लेंगे। मसाला हमारा बॉईल हो चुका है। तो अब हमने जो प्याज और टमाटर सारे पीसे थे उसको भी इसमें ऐड कर देंगे।
पेस्ट को हमने ऐड कर दिया है और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे करछी की सहायता से और इसमें बॉईल आने देंगे। अच्छे से इसे पकने देंगे। काफ़ी टेस्टी बनती है गाइस, एक बार बना के देखिए इस तरीके से सब्ज़ी एकदम हलवाई स्टाइल में बनती है। तो देखिए हमारा मसाला पकने लगा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मटर जो हमने रोस्ट किए थे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में। अब हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे और पनीर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सब्ज़ी हमें ज़्यादा पकानी नहीं पड़ती है क्योंकि सब चीज़ तो पहले ही पक चुका है ऑलरेडी, मसाले भी, पनीर भी, मटर भी रोस्ट किए थे तो वो हल्के पक चुके थे। तो जिसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पानी ऐड करना चाहते हैं तो आप पानी भी ऐड कर सकते हैं। मुझे गाढ़ी सी बनानी है तो मैं पानी नहीं डालूँगी। देखिए हमारी गर्मा गर्म पनीर की सब्ज़ी एकदम पक के रेडी है। आप इसे पूरी या रोटी किसी के साथ भी परोस के खा सकते हैं। तो इसमें अब हम धनिया ऐड करेंगे। धनिया मैंने बारीक काट के रख लिया था और धनिए से गार्निश करेंगे। देखिए गाइस, बहुत टेस्टी सब्ज़ी रेडी है। नियर पे मैंने बनाई है, कुछ अलग तरीके की। आपको कैसी लगी है आप भी ट्राई कीजिएगा। और साथ ही में मैंने बनाए हैं इसके साथ खाने के लिए गेहूँ की रोटी, मक्के की रोटी और थोड़ा सा स्वीट बनाई है मीठे में मैंने बनाई है खीर। तो अब हम इसको परोसते हैं। तो देखिए मैंने कटोरी में पनीर की सब्ज़ी परोसी। देखिए मेरी गाढ़ी गाढ़ी है एकदम, बहुत ही टेस्टी बन के रेडी है। तो पनीर हमने ऐड कर दिया है कटोरी में। अब इसको एक प्लेट में रख दिया है। अब हम इसमें डालेंगे खीरे। सलाद जो मैंने काटा था, खीरा, चुकंदर और गाजर का सलाद काटा है, तो ये भी ऐड कर दिया है। और साथ में रोटी और थोड़ी सी मीठी चीज़। ये है हमारी खीर। मैंने वीडियो नहीं डाली इसकी, ये बासमती के टुकड़े से बनाई हुई है। तो हमारी रेसिपी एकदम रेडी है, आप भी ट्राई कीजिएगा। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।